The fall of the house of Usher एक शॉर्ट स्टोरी है, इसको लिखा है Edgar Allan Poe ने, ई ए पो ने। Edgar Allan Poe एक अमेरिकन राइटर थे, सॉरी एक अमेरिकन राइटर थे, पोएट थे, एडिटर थे और लिटरेरी क्रिटिक थे। पोएट जो है अपनी पोएट्री के लिए बहुत बेस्ट नोन है और इसके साथ में शॉर्ट पोएट्रीज को भी लिखते थे, ठीक है। इनका जन्म हुआ था 19 जनवरी 1809 ईस्वी को बोस्टन के मैसाचुसेट्स में, यूएस में हुआ था और इनकी डेथ हुई थी 7 अक्टूबर अठारह सौ उनचास ईस्वी को बाल्टीमोर मैरीलैंड में हुआ था। Fall of the house of the Usher एक शॉर्ट स्टोरी है, अठारह सौ उनतालीस में पब्लिश हुआ और इसको American writer Edgar Allan Poe ने लिखा। ये स्टोरी एक गॉट एक गॉथिक फिक्शन की कहानी है जो कि isolation, madness, family, metaphysical identities की थीम से डील करती है, है ना। इस the fall of the house of Usher को बर्टन के द्वारा जेंटलमैन्स मैगजीन में पब्लिश की गई, जे कि अशर हाउस और यहाँ पर कई सारे Usher Usher house could provide a source of inspirational for Poe's poetry. ये घर जो अशर स्टेट के पास बसा हुआ है, ठीक है। और इसके साथ में आगे देखें, यहाँ पर 1830 ईस्वी में ये घर टर्न डाउन हो गया था। दो बॉडीज इस घर के सेलर कैविटी में पाई गई थी। गॉथिक फिक्शन क्या होता है? गॉथिक फिक्शन एक ऐसा जेनरा होता है फिक्शन का जिसमें जो है जो कि मिस्ट्री और इंट्रीग सराउंडिंग सुपरनेचुरल या अननोन कैरेक्टरिस्टिक्स, सुपरनेचुरल या अननोन पावर से डील करता है, ठीक है। गॉथिक कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स को इंक्लूड करता है? तो गॉथिक फिक्शन में डेथ और डीके को दिखाया जाता है, हॉन्ट को दिखाया जाता है, होम्स, कासल्स, हॉन्टेड होम्स या कासल्स को दिखाया गया है, फैमिली कर्सेस को दिखाया जा दिखाया जाता है, madness, powerful love and romance, ghosts और वैम्पायर्स की बात होती है गॉथिक फिक्शन में। इसमें कौन कौन से कैरेक्टर्स हैं? तो इसमें कैरेक्टर्स हैं रोड्रिक असर और मेडेनाइन मेडलाइन असर। देखिए रोड्रिक असर ये भाई हैं और मेडलाइन असर ये बहन, ये दोनों ट्विंस हैं और अननेम्ड नैरेटर है जो कि friend of Roderick Usher, Roderick Usher का फ्रेंड होता है। Roderick Usher he is the owner of the Usher estate. Roderick Usher जो है अशर स्टेट का मालिक है, ठीक है। और इसके साथ में ये अशर फैमिली का लास्ट सर्वाइविंग मेल मेंबर है, ठीक है। और ये अपनी सिस्टर मेडलाइन असर के साथ में उस घर में रह रहा होता है, ठीक है। रोड्रिक असर जो है मेडलाइन अपनी सिस्टर मेडलाइन का एक ट्विंस की तरह यहाँ पर एक्ट करता है और वो जो है अपने आप को ये इलस्ट्रेट्स करता है कि जैसे देखो ऐसे यहाँ रोड्रिक असर जो मेंटली परेशान था, मेंटली काउंटर पार्ट था और उसकी सिस्टर जो फिजिकल इलनेस से परेशान थी। रोड्रिक असर बहुत ज़्यादा बुकिश था, बहुत ज़्यादा किताबें पढ़ता था, इंटेलेक्चुअल टाइप का मैं मैन था, जबकि उसकी सिस्टर उसकी सिस्टर मेडलाइन असर जो है सिक थी और बेड रिडन थी। ठीक है, इन कैरेक्टर्स, ये कैरेक्टर्स को पो के द्वारा एम्प्लॉयड किया गया है कि ये चीज़ relationship and philosophical mystery, body और माइंड के बीच में रिलेशनशिप और जो फिलोसॉफिकल मिस्ट्री को एक्सप्लोर करने के लिए। मेडलाइन असर, मेडलाइन असर जो है रोड्रिक असर की ट्विन सिस्टर होती है और ये जो है कैटालेप्सी से ग्रसित है, कैटालेप्सी से परेशान है, परेशान रहती है। ठीक है, और इसके साथ में यहाँ पर नैरेटर जो है यह डिस्कवर करता है कि वो जो है उसकी फ्रेंड की सिस्टर, ट्विन सिस्टर है। ठीक है, और वो जो है इस घर में प्रवेश करने वाला फर्स्ट आउटसाइडर्स होता है। ठीक है, नैरेटर जो है। Unnamed narrator, unnamed narrator Roderick Usher का बचपन का दोस्त होता है और रोड्रिक असर ने उसे जो है एक पत्र में लिखा था कि वो मेंटल डिस्ट्रेस और इमोशनल से परेशान है और इसलिए वो उसे बुलवाया था। अननेम्ड नैरेटर यहाँ पर आया। अननेम्ड नैरेटर को इस हाउस ऑफ अशर के बारे में पता नहीं था और वो इस हाउस ऑफ अशर में बरसों से, मतलब कई सालों में कई सालों में फर्स्ट आउटसाइडर था, कई सालों के बाद बाहर से आने वाले व्यक्ति में से पहला व्यक्ति था अननेम्ड नैरेटर। इसका जेनर क्या है तो ये story fall of the house of Usher ये गॉथिक नॉवेल या गॉथिक फिक्शन से बिलोंग करता है और एक सेटेंट हाउस की एक कहानी है जहाँ पर एक अंडरग्राउंड टॉम्ब, एक डेड बॉडी और डार्क स्टॉर्मी नाइट्स को दिखाया गया इसमें। ठीक है, ये सारी चीज़ें, ये सारी फीचर्स गॉथिक फिक्शन को क्रिएट करती हैं। गॉथिक फिक्शन में सुपरनेचुरल चीज़ें दिखाई जाती हैं, बेड स्ट्रेंज थिंग्स होती हैं, हैपनिंग्स जो हैं सुपरनेचुरल हैपनिंग्स के द्वारा एट्रीब्यूट होती हैं। इसके साथ में माइंड और बॉडी, जैसे रोड्रिक असर और इसकी सिस्टर मेडलाइन असर, ये दोनों माइंड और बॉडी की की हेल्प से एक तरह से गॉथिक या हॉरर का रूप देते हैं इसको, इस नॉवेल को। सेटिंग, इस कहानी का जो सेटिंग है डार्क एंड स्टॉर्मी नाइट्स है और हॉन्टेड मेंशन है। ठीक है, the fall of the house of Usher का जो सेटिंग्स है डार्क एंड स्टॉर्मी नाइट्स है और हॉन्टेड मेंशन है। जो घर का एटमॉस्फेयर है वो बहुत ज़्यादा हॉन्टेड टाइप का दिखाया गया है। ठीक है, इसमें पो जो है एक स्कैरी सेटिंग्स, घर में स्कैरी सेटिंग्स को बहुत ज़्यादा एक डरावनी सेटिंग्स को रखे हैं इन्होंने। ठीक है, और यहाँ पर ये दिखाया गया है कि यहाँ के जो कॉरिडोर्स, जो कर्टन, ये सब जो है एक स्क्रीम्स करते हैं, हॉरर हॉरर रूप से स्क्रीम्स करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से जो है इसका थीम्स क्या है, मैडनेस एंड मेंटल इलनेस है, फैमिली है, आइसोलेशन एंड लोनलीनेस है, फियर है, आइडेंटिटी है, डिके एंड डेथ, सुपरनेचुरल और जो है आर्टिस्टिक ऑब्सेशन है। तो ये चीज़ है इसमें। अच्छा, एक्चुअली होता क्या, the fall of the house of Usher में ये रोड्रिक असर और मेडलाइन असर दोनों लोग साथ में रह रहे होते हैं। रोड्रिक असर जो है मेंटली परेशान होता है और ये अपने दोस्त को लेटर लिखता है। इसका दोस्त अननेम्ड नैरेटर इससे मिलने आता है, साथ में रहते हैं। ये देखता है कि ये बहुत ज़्यादा बुकिश है, रोड्रिक असर बहुत ज़्यादा किताबें पढ़ता था। अननेम्ड नैरेटर एक बार क्या हुआ, रात को ये दोनों लोग खाए पिए आराम से, फिर इसके बाद में ये पूरा अपने सिस्टर के बारे में बताने लगे कि रोड्रिक असर की मेरी सिस्टर किस तरह से परेशान रहती है। अब वो कहानी पढ़ते थे तो कहानी में जो भी चीज़ें होती थी ये अननेम्ड नैरेटर के सामने एक्चुअल में सच में वो सुनाई देती थी। इसी तरह से रोड्रिक असर को भी सुनाई देती थी। ठीक है, इसके पहले रोड्रिक असर ने अपनी सिस्टर को दफना दिया था, चूँकि वो डेथ हो गई थी, लेकिन फिर बाद में पता चलता उसकी डेथ नहीं हुई है और वो बाहर आती है, बाहर से आती है, दरवाजे को नॉक करती है। जब दरवाजे को नॉक करती है तो रोड्रिक असर और मेडलाइन और जो है ये अननेम्ड नैरेटर दोनों लोग जाते हैं और उसकी सिस्टर जो है इनके ऊपर रोड्रिक असर के ऊपर गिर जाते हैं और इससे रोड्रिक असर और अन्य रोड्रिक असर और मेडलाइन असर दोनों की डेथ हो जाती है। और ये सब देखकर अननेम्ड नैरेटर उस घर से भागता है और उस घर से जब वो भागता है तो कुछ दूर जाने के बाद में वो देखता है कि वो घर पूरी तरह से गिर गया है, तहस नहस हो गया है। तो इस तरह से अननेम्ड नैरेटर बताता है कि मैंने fall of the house of Usher को देखा है। इसके साथ में कहानी एंड होती है।